नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है? दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि Railway Group-D का एग्जाम आपका अगस्त से शुरू होने वाला है, है ना। तो आप लोग एक अच्छा सा तैयारी कीजिए, जिनका भी rrb ntpc में नहीं हुआ होगा, है ना, तो आप जो लोग Railway Group-D के लिए अप्लाई किए हुए हैं, आप लोग अच्छा से तैयारी करिए। वैकेंसी अच्छा खासा है, 1 लाख से ऊपर वैकेंसी है, तो एक अच्छा खासा चांस आपके लिए है इस भीड़ भाड़ से निकलने के लिए, है ना। तो आप लोग अच्छा से मेहनत करें जितना आपसे, अ, हो पाए। जैसा कि आप लोग देख लिए हैं कि rrb ntpc में किस टाइप का क्वेश्चन आया है, तो उसी टाइप के क्वेश्चन की उम्मीद आप लोग कर सकते हैं कि मैथ्स रीजनिंग के उसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे। तो आप लोग एकदम ज़बरदस्त प्रैक्टिस करें टाइमिंग के साथ, है ना, क्योंकि स्पीड आना बहुत ही ज़रूरी है और स्पीड के साथ साथ एक्यूरेसी भी होना चाहिए, है ना। तो आइए आज आपको बताते हैं कि आप लोग किस तरह से अपना ये टारगेट रखें कि इतना इतना स्कोर आपको हर पार्ट में लाना है, तो आप एक अच्छा खासा स्कोर इसमें ला सकते हैं और आप अपना एक सीट इसमें पक्का कर सकते हैं ना। और उसके बाद जाने के बाद आगे का है, आगे का तैयारी आप अपना करते रहिएगा। और यदि आप में टैलेंट है, आप में यदि टैलेंट है, आप यदि अच्छा से तैयारी किए हुए हैं, तो लेवल 1 से 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे ऊपर तक पहुंचने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई देरी नहीं होगी, है ना। हाँ, अब आप में टैलेंट नहीं होगा तब तो आप लेवल 1 का भी जॉब नहीं ले सकते, है ना। तो आप लोग अच्छा से तैयारी करिए और यदि टैलेंटेड हैं तो आप लोग आगे तक जा सकते हैं। लेकिन इस भीड़ भाड़ से निकलने के लिए आपके लिए एक अच्छा खासा चांस है, जो कि आप लोग एक अच्छा सा तैयारी करें। ये मत देखें कि Railway Group-D है, ये है, वो है, जो भी है। आप यदि चाहते हैं कि गवर्नमेंट का जॉब लेना तो आपके लिए अच्छा चांस है, एक अच्छा खासा तैयारी करें। और आज आपको बताएंगे कि आपके लिए स्पेशल हम क्या लेके आ रहे हैं इस चैनल पर, जो कि आपको एग्जाम में 100% हेल्प करेगा, है ना। तो दोस्तों आइए जल्दी से देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहला बात है कि इसका सिलेबस है ना। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि इसमें 25 क्वेश्चन साइंस से आएंगे, 25 क्वेश्चन मैथ्स के रहेंगे, 30 क्वेश्चन इसमें रीजनिंग के रहेंगे और 20 क्वेश्चन आपके जीए और Current Affairs के रहेंगे, है ना। तो ये जैसा कि Current Affairs भी स्पेशल आपका, अ, ऑफिशियल सिलेबस में लिखा हुआ है, तो आप लोगों को Current Affairs पे भी एक अच्छा खासा ध्यान आपको देना पड़ेगा, है ना। तो दोस्तों आप लोग अपना एक टारगेट फिक्स करें कि आपको कितना कितना स्कोर किस किस पार्ट्स में लाना है। आप 80 टारगेट रखें कि 80 नंबर तक आपको लाना है, क्योंकि टारगेट आप रखें हाई टारगेट, ये ना रखें कि 60 नंबर तक आपको लाना है। आप यदि 60 नंबर का टारगेट रखेंगे आप 50 पे जाके अटक जाइएगा, है ना। तो टारगेट रखें हाई, 80 नंबर का रखें, 90 नंबर का रखें और इसमें रखें कि इतना तक हमको लाना है। तो आप लोग, अ, इस तरह से 80 नंबर आसानी से ला सकते हैं। आपका यदि रीजनिंग और मैथ्स यदि अच्छा है और एक अच्छा खासा आप लोग जो प्रैक्टिस इस पे किए हुए हैं, तो आप लोग जैसे ये आपका कितना है, 55 नंबर का है ना, 55 का है, तो आप लोग इसमें टारगेट रखें 45 से लेकर 50 नंबर तक, है ना। और आपका यदि अच्छा खासा तैयारी रहेगा तो आप इसमें 45 आसानी से ला सकते हैं 55 में, है ना। ये कोई ज़्यादा नहीं है। जिनका अच्छा खासा रीजनिंग मैथ्स पे पकड़ होगा तो वो तो 50 से ऊपर इसमें करेंगे, है ना।
सही करके आएंगे। तो आप लोग भी एक रखें टारगेट कि कम से कम इसमें जो है रीजनिंग मैथ में 45 स्कोर आप इसमें लाने का। और उसके बाद साइंस और जीए और करंट अफेयर से आएगा आपका टोटल 45 नंबर का, तो आप लोग इसमें रखें टारगेट कि 30 से 35 इसमें नंबर जो है लाने का। ओके, हाँ, आप लोग इतना स्कोर इसमें जो है लाने का कोशिश करते हैं 45 में कि कम से कम 30 आ जाए, है ना। तो आप एक अच्छा खासा स्कोर यानी कि 75 से लेकर आप लोग 85 तक स्कोर आसानी से ला सकते हैं, है ना। तो आप लोग एक अच्छा खासा टारगेट रखें कि 80 नंबर तक लाना है, और आप यदि 75 से 85 तक आप यदि ला लेते हैं तो आपका एक सीट इसमें पक्का हो जाएगा, है ना। तो आप लोग एक अच्छा खासा टारगेट रखें। और इसमें ये रीजनिंग मैथ के लिए आप लोग क्या करें कि अभी जो rrb ntpc का जो एग्ज़ाम हुआ है उसका जितना भी क्वेश्चन है रीजनिंग मैथ का, आप लोग अच्छा खासा प्रैक्टिस उस पर कर लें, एकदम जो है टाइम के साथ आप उसका जो है प्रैक्टिस कर लें, बना जाए, है ना। आपका यदि अच्छा खासा प्रैक्टिस हो जाएगा तो आप railway group-D के एग्जाम में भी एक अच्छा खासा स्कोर आप ला सकते हैं। और जितना भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है आप लोग एकदम टाइमिंग के साथ बना जाए। आपको जिस क्वेश्चन में दिक्कत हो रही है, नहीं आ रही है, तो उसको पहले सीख ले, है ना। हाँ, अब ऐसा नहीं करें कि जो आपको नहीं आ रहा है उसको छोड़ रहे हैं तो हर सेट में छोड़ते जाएं, ऐसा ना करें, है ना। आप यदि छोड़ रहे हैं तो उसको पहले सीख लें कि ये क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे और फिर अगला सेट में उसको एकदम जो गर्दा उड़ा दें, है ना। तो इस तरह से आप यदि एक अच्छा खासा प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोग 80 नंबर आसानी से ला सकते हैं, इसमें जो है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। और जहाँ तक इसका रहा साइंस का और जीए करंट अफेयर्स का, तो आप लोग प्रीवियस ईयर का, एसएससी का और जो है रेलवे का जितना भी क्वेश्चन है आप लोग उस, उस पर एक अच्छा खासा प्रैक्टिस कर लें। और इसके लिए एक जो है बेहतरीन आपका प्रीवियस ईयर का बुक आता है घटना चक्र प्रकाशन का, है ना। आप लोग वो अपने पास रखें, आपके पास यदि पहले से है तो अच्छा खासा उस पर आप लोग प्रैक्टिस करें, पढ़ते रहें। यदि नहीं है, आप लोग चाहते हैं तो घटना चक्र प्रकाशन का, रेलवे का और एसएससी का ये ले लें। आप लोग यदि उसको ख़त्म कर लेते हैं तो साइंस में और जीए में एक अच्छा खासा तैयारी आपका हो जाएगा, ये हम एकदम 100% आपको कह सकते हैं, है ना। और स्पेशल आप लोग ये साइंस के लिए एक जो है दृष्टि प्रकाशन का भी साइंस आप लोग ले सकते हैं, है ना। इसमें अच्छा खासा क्वेश्चन दिया हुआ है कॉन्सेप्ट के साथ, तो आप लोग वो भी ले सकते हैं साइंस के लिए, है ना। तो दोस्तों आइए, और अब है जो मेन बात कि आपको इस चैनल पर हम क्या लाएंगे वो 3 अगस्त से, है ना। इसमें दो चीज़ का हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करवाने का कोशिश करेंगे। पहला बात कि आपको करंट अफेयर्स का क्वेश्चन, है ना, आपको 2021 और 2022 का, मतलब जैसे अभी आपका अगस्त में ये एग्जाम है तो कोशिश करेंगे कि जून जुलाई तक का आपको जो करंट अफेयर्स अच्छा खासा करवा दे एग्जाम तक, है ना। और इसका जब तक आपका एग्जाम होगा railway group-D का, तब तक आपका इसका क्वेश्चन आते रहे। लास्ट तक कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन करवाने का। ओके, तो आपका 3 अगस्त से Current Affairs का वीडियो आना स्टार्ट हो जाएगा। उसमें कोशिश करेंगे 30 से 40 50 क्वेश्चन, जितना मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हो आपको क्वेश्चन उसमें देने का कोशिश करेंगे। और ये जो है आपका सुबह सुबह 10 बजे ये वीडियो जो है दे देंगे, आप लोग अच्छा खासा देख सकते हैं उस पर और आप अपना प्रैक्टिस उस पर कर सकते हैं। ओके, और उसके बाद आपका साइंस का क्वेश्चन और स्टैटिक जीके का क्वेश्चन, ये जो है 25 क्वेश्चन का सेट लाएंगे, वो आपको रात 8 बजे वीडियो जो है दे देंगे। आपका एक दिन ये साइंस का क्वेश्चन देंगे और एक दिन स्टैटिक जीके का क्वेश्चन देंगे, बीच बीच में आपको स्टैटिक जीके का क्वेश्चन ये देते रहेंगे, है ना। और इसमें क्या करेंगे, साइंस में आपको चैप्टर वाइज देते रहेंगे, जैसे फिजिक्स से, केमिस्ट्री से, बायोलॉजी से, इससे आपको जो है चैप्टर वाइज देते रहेंगे और मिक्स क्वेश्चन भी देंगे। ओके, तो इस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन करवाने का कोशिश करेंगे जो कि आपको एग्जाम में हेल्प हो। तो ये दो चीज़ का हम एक अच्छा खासा क्वेश्चन ला के देंगे जो कि आप लोग उस पर प्रैक्टिस करके आप लोग एक अच्छा खासा स्कोर एग्जाम में ला सकते हैं, है ना। और इसके अलावे सैटरडे और संडे को क्या रहेगा, स्पेशल आपका ये जो भी Current Affairs करवाएंगे उसका रिवीजन करवा देंगे, है ना। उसी वीडियो को मर्ज करके आपको रिवीजन करवा दें या फिर स्पेशल आपको फिर से सभी क्वेश्चन पे रिकॉर्डिंग करके आपको अच्छा खासा प्रैक्टिस करवा देंगे। और उसके बाद जीके और साइंस से एक अच्छा खासा मतलब जैसे कि कम्बिनेशन करके क्वेश्चन को, उसमें साइंस का भी रहेगा क्वेश्चन, जीके का भी रहेगा, Current Affairs का भी रहेगा, और उससे एक जो है टेस्ट सीरीज टाइप का 50 क्वेश्चन कर देंगे जो कि आप लोग बनाइएगा और उसमें देखिएगा कि आपको 50 में कितना स्कोर आता है, है ना। और इसके अलावे आपको यदि कुछ अपनी राय देनी है तो कमेंट सेक्शन में दें, है ना। तो दोस्तों आपको 3 अगस्त से Current Affairs का और साइंस और स्टैटिक जीके का क्वेश्चन आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग यदि एक अच्छा खासा प्रैक्टिस और तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें और अच्छा खासा तैयारी आप करते रहें और इसमें एक सीट आप अपना पक्का करें, है ना। क्योंकि ये फिर जो है Railway Group-D का, rrb ntpc का, अब ये फिर अभी 4 से 5 साल ये वैकेंसी आने वाला नहीं है, है ना। आप लोगों के पास एक अच्छा खासा चांस है, अच्छा से तैयारी करें, मेहनत से तैयारी करें। आप यदि मेहनत से तैयारी करते हैं तो आपका एक सीट इसमें पक्का रहेगा। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।